नमस्कार दोस्तों, भक्ति द्वार टेलेविजन के नए अध्याए धर्म यात्रा में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं भारत के प्राचीन देवस्थलो की अमर गाथा और इससे चुड़े अने को रोचक तत्य तो बने रहें हमारे साथ और देखते रहें भक्ति द्वार टेलेविजन। हमारा प्रयास सदा रहें आपके साथ। हम आपको लेकर चलते हैं वीरों की धर्दी कहे जाने वाले राजस्थान की राजधानी जैपुर। पिंग सिटी के नाम से मश्गूर ये जगे अपने आपने खास है। हवा महल के साथ यहां प्राचीन मंदिरों का संगम देखने को मिलता है। तो आईए आज हम जानेंगे जैपुर बिल्डा मंदिर जिसको लक्ष्मी नारायन के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन जैपुर के मोती डुंगरी पहाड़ी पर इस्थित ये मंदिर कई मायने में खास है। ऐसा कहा जाता है कि जैपुर के महराजा ने एक रुपे की टोकन राशी के लिए जमीन दे दी थी। तब बिल्डा द्वारा सफेद संगमर्मर के पत्थरों से इस मंदिर का निर्मान सन 1988 में करवाया गया था। मंदिर की सनरचना में प्राचीन हिंदू वास्तुकला शैली और आधोनिक डिजाइन के साथ इस मंदिर की दिवारों को देवी दियोताओं के गहन नकाशी, पुराणों और उपनिशदों के ज्ञान भरे शब्दों से सजाया गया है। इस मंदिर में सुक्राद, क्राइस्ट, बुद्ध, कनफ्यूश्यस जैसे कई एतिहासिक प्राप्त करताओं और अध्यात्मिक संतों के चित्र भी देखने को मिलते हैं। लक्ष्मी नारायन मंदिर अपनी बारीक नकाशी के लिए काफी प्रसिद्ध है। इसको देखने के लिए रोजाना हजारों की संख्या में परेटक आते हैं। चमचमाती रोश्णी और तेल के दीबक के साथ सजाया जाता है। इस दिन भारी संख्या में परेटक भगवान कृष्ण का आशिरवाद लेने के लिए आते हैं। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। ऐसे रोशक तत्यों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अर्या बारी स सब्सक्राइब जरूर चैनल करें। अर्या जरूर जरूर उसा करें। झाल झाल